ओम शांति। हमें जीवन ऐसा जीना है कि विघ्न कम से कम हो। आप सोचेंगे ये कैसे हो सकता है, कलयुग की काली रात में ठोकरें न लगें? हो सकता है। हाथ में दीपक ले लें, सावधानी से चलें, ठोकरें नहीं लगेंगी। जो व्यक्ति सरल चित्त है, जो निर्मल है, जिसका चित्त सबके प्रति शुभ भावनाओं से भरा हुआ है और जो व्यर्थ से मुक्त रहता है, सचमुच उसका जीवन निर्विघ्न बन जाता है। हमें अपने जीवन को निर्विघ्न बनाना है। लंबे काल से निर्विघ्न जीने वाले, जिनका जीवन सालों साल निर्विघ्न चलता है, उनमें ही विघ्नों को नष्ट करने की शक्ति आ जाती है। हम संकल्प करें, ऐसा समय आ रहा है जहाँ हमें सारे संसार के विघ्नों को नष्ट करना होगा। दुखों के पहाड़ गिरेंगे, दुनिया आधी दुनिया तो पागल हो जाएगी जब मृत्यु होंगी, मौतों का बाजार गर्म होगा, तब आप समझ सकते हैं मातृ शक्ति का क्या हाल होगा। जिनमें मोह बहुत ज़्यादा समाया हुआ है, उनके दिमाग तो सुन्न हो जाएंगे, ठप हो जाएंगे, जैसे पत्थर के बन जाएंगे। ऐसे में हमें वाइब्रेशंस देकर सबके विघ्नों को नष्ट करना होगा। जो रुदन क्रंदन, आपदाएं विपदाएं घर घर में व्याप्त होंगी, उनसे सभी को मुक्त करना होगा। हम ये महान लक्ष्य बना सकते हैं। सोचो आप, यदि ये हम महान लक्ष्य बनाते हैं तो हमें स्वयं को संपूर्ण शक्तिशाली, संपूर्ण पवित्र, शुभ भावनाओं से भरा हुआ, ईगोलेस, वाइसलेस बनाना ही होगा। सभी विकारों से मुक्त होना होगा। तब हमारे वाइब्रेशंस चारों ओर फैलेंगे, तब हम बहुत शक्तिशाली बनकर संकल्प शक्ति से सबके विघ्न नष्ट कर सकेंगे। तो हम पहले अपने जीवन को निर्विघ्न बनाएं। ऐसे न हो अपने विघ्नों को नष्ट करने में हमारी संकल्प शक्ति या जो योग की कमाई हमने की वो सारी शक्ति व्यय हो रही हो, नष्ट हो रही हो। यदि ऐसा होता रहेगा तो हम आगे तो कदापि नहीं बढ़ पाएंगे। इसलिए व्यर्थ सुनने पर, व्यर्थ बातों में रहने पर कंट्रोल करें। बहुतों को आदत है, व्यर्थ सुनने की, व्यर्थ में रहने की, कहाँ क्या हो रहा है ये जानने की। दूसरी बात, कर्म कॉन्शियसनेस होने का भी संस्कार लगभग सभी में है। हम कर्म करते हुए कर्म से न्यारे रहकर थोड़ा योगयुक्त हो सकें, अच्छे अच्छे अभ्यास कर सकें, तब हम बहुत शक्तिशाली बन जाएंगे और विघ्न विनाशक स्थिति को प्राप्त करेंगे। तो मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ और विघ्न विनाशक हूँ। इस स्वमान को हमें बढ़ाते चलना है और रोज बाबा से सात दिन तक सवेरे सूक्ष्म वतन में जाकर परम सदगुरु के रूप में बाबा को याद करेंगे, वरदाता के रूप में उसे याद करेंगे और बाबा से दृष्टि लेंगे और एक अनुभव करेंगे। बाबा ने मस्तक पर तिलक लगाया और हमें वरदान दिया, बच्चे विघ्न विनाशक भव। वरदान दे दिया, जहाँ भी तुम्हारे कदम पड़ेंगे, जहाँ भी तुम्हारी दृष्टि पड़ेगी, वहाँ सभी के विघ्न नष्ट होते जाएंगे। हम इसे स्वीकार कर लें। सात दिन तक रोज सवेरे हमें यह अनुभव करना है। स्वीकार कर लें, परम सदगुरु का वरदान हमें मिल गया है विघ्न विनाशक भव का। दिन में इसको स्मृति में रखें, इसको अपने नशे में ले आएं, गुड फीलिंग में ले आएं कि मुझे ये वरदान मिला। इसका वर्णन करने की ज़रूरत नहीं, वर्णन करेंगे तो वरदान नष्ट हो जाएगा। फिर इसको संकल्प शक्ति से यूज करने लगें। कोई भी सामने आए, दृष्टि देखकर संकल्प करें, इसके ये विघ्न नष्ट हो जाएं। किसी पर बड़े विघ्न आ रहे हैं, उसको वाइब्रेशंस दें और संकल्प करें इनके ये विघ्न नष्ट हो जाएं, तो विघ्नों के नष्ट होने का अनुभव होता रहेगा। तो हम स्वयं को योगयुक्त करें, पवित्रता की शक्ति से संपन्न करें और विघ्न विनाशक बन जाएं। आने वाले समय में यही बहुत बड़ी सेवा होगी। ओम शांति।